और इस वक्त का मेरा स्टॉक है अहलूवालिया कॉन्ट्रैक्ट। यहाँ पर आपको तेजी का कॉल दिया जा रहा है। मेरे टारगेट है यहाँ पे दो सौ रुपए के। इस स्टॉक को चुनने की वजह जो मैं आपको सुबह भी बता रहा था कि आपको उन स्टॉक्स पे दाव लगाना चाहिए जिन्होंने पार्टिसिपेट नहीं किया है तेजी में, या फिर एक बार पार्टिसिपेट करके वापस से थोड़े करेक्शन के मूड में आ गए हैं। वहाँ पर आपके लिए एंट्री के बेहद शानदार मौके बनते हुए दिखाई दे रहे हैं इस बाजार में। ये स्टॉक जो हम चुन रहे हैं, मैंने टारगेट दिया है दो सौ रुपए का, लेकिन इसका 52 वीक हाई है तीन सौ सत्तर रुपए। अगर आप इसका लाइफ हाई देखेंगे तो वह है चार सौ तिरालीस रुपए, यानी उन लेवल्स के हिसाब से इस स्टॉक में अभी काफी बड़ी ऊपर जाने की जगह साफ तौर पे नजर आती है। वो पहली बात। दूसरी बात, कंपनी ने जो अपडेट दिए हैं हाल ही में, ये बताया है कि किस तरह का इंपैक्ट दरअसल कोविड का आया। अगर आप स्टॉक के करेक्शन में देखें तो काफी बड़ा असर आपने देखा, ये कोरोना की वजह से गिरावट आई, लोगों को लगा सारा कामकाज ठप हो गया जी, कहीं कुछ नहीं हो रहा है। लेकिन कंपनी के अपडेट में यह बताया गया है कि तकरीबन सारे साइट्स पे काम चल रहा है, पहली बात। दूसरी बात, उनका यह कहना है कि हाँ, काफी जगह पे लेबर की थोड़ी कमी हुई थी क्योंकि लोग अपने अपने गाँव चले गए थे, लेकिन अब आप हाल के आंकड़े देखिए, हम हर रोज आपको किसी भी न्यूज चैनल पे यह बताया जा रहा है कि जो लोग डर के चले गए थे अब वो वापस लौटते हुए नजर आ रहे हैं और काफी सारे साइट्स पर आपको काम काज नॉर्मल धीरे धीरे होते हुए नजर आ रहा है। तो बाजार ने निगेटिव्स डिस्काउंट कर लिए, अब बारी है यहां से पॉजिटिव डिस्काउंट करने की, इसलिए यहां पर रिस्क रिवॉर्ड काफी बेहतरीन है। दूसरी बात, पिछले साल भर में इन्होंने तकरीबन 3200 करोड़ के कॉन्ट्रैक्ट हासिल किए और अब इनकी ऑर्डर बुक हो गई है साढ़े सात हजार करोड़ रुपए। 500 करोड़ रुपए के और ऐसे ऑर्डर हैं जहां पर ये L1 जो हम कहते हैं टेक्निकल भाषा में, यानी लोएस्ट बिडर हैं, तो ये कॉन्ट्रैक्ट भी इनको मिलेंगे। अब आपका सवाल यह होगा कि ठीक है, ऑर्डर तो मिल रहे हैं, लेकिन क्या ये रेवेन्यू में तब्दील होगा, क्या आगे आने वाले क्वार्टर में मुनाफा बढ़ेगा? मैं आपको सिर्फ एक छोटी सी बात बताता हूं। अठहत्तर फीसदी, ध्यान रखिएगा, करीब करीब अस्सी फीसदी है, मैं एग्जैक्ट डेटा बोल रहा हूं इसलिए अठहत्तर बोल रहा हूं, ऑर्डर जो है वो सरकारी हैं, यानी ये सारे ऑर्डर एग्जीक्यूट होंगे ही होंगे, इनको मंदी से कोई फर्क नहीं पड़ता, इनको कोरोना से कोई फर्क नहीं पड़ता। सरकार इनफैक्ट और नए ऑर्डर इंफ्रास्ट्रक्चर के क्षेत्र में जारी कर रही है और पुश करने की कोशिश की जा रही है इस सेक्टर में, तो जाहिर है कि आपको यहां पर पूरा का पूरा अपसाइड मिलेगा। जो बिलिंग जून में नहीं हुई वो जुलाई में होगी, जो जुलाई में बिलिंग नहीं हुई वो अगस्त में होगी, लेकिन काम होगा और इसलिए आपको इस बात की बिल्कुल चिंता करने की जरूरत नहीं है। अठहत्तर फीसदी ऑर्डर सरकारी हैं, वो इंप्लीमेंट होंगे। एम्स जैसे बड़े बड़े ऑर्डर्स हैं इनके पास, All India Institute of Medical Sciences का एक बड़ा ऑर्डर है इनके पास। अड़तालीस फीसदी कुल ऑर्डर हैं जो दरअसल हेल्थ केयर और हॉस्पिटल सेक्टर से जुड़े हुए हैं, जहां पर दरअसल और ज्यादा काम निकल के आ रहा है। और इसके साथ साथ देखिए, सरकार अब कुछ एयरपोर्ट्स को प्राइवेटाइज कर रही है, वहां पे मॉडर्नाइजेशन होंगे, स्टेशंस का रिकंस्ट्रक्शन हो रहा है, वहां पे ऑर्डर मिलेंगे। फिर इनको ऑर्डर मिलेगा जो रेंटल हाउसिंग की स्कीम सरकार लेकर आ रही है। तो आपने वो पूरा जो पैकेज सुना है वित्त मंत्री की ओर से, उसमें बहुत बड़ा फोकस इन तमाम सेक्टर्स पे, कॉन्ट्रैक्ट्स पे है और वो कॉन्ट्रैक्ट्स आने वाले दिनों में जारी होंगे, बाजार में आएंगे, क्योंकि सरकार की पूरी तैयारी है अगस्त सितंबर के आसपास जब एक बार ये कोरोना का पूरा डर निकल जाएगा, एक नया स्टिमुलस पैकेज लाया जाएगा। लक्ष्मण जी आपको लगातार उस पर अपडेट देते हैं, उसमें बहुत बड़ा फोकस इंफ्रास्ट्रक्चर कंस्ट्रक्शन इन्वेस्टमेंट पे रहने वाला है। तो उस लिहाज से इस समय आपके लिए बेहद शानदार मौका दिखाई देता है। मैंने कुछ एनालिस्ट की रिपोर्ट पढ़ी जो ये मान रहे हैं कि अगले दो से तीन साल के दौरान यहां पर ईपीएस डबल हो सकती है, क्योंकि देखिए इतनी बड़ी ऑर्डर बुक है, एग्जीक्यूशन तेजी से होगा, थोड़ा लैग आगे आएगा, तो वो सब कुछ मिलकर फंडामेंटली बेहद स्ट्रांग दिखता है स्टॉक और भाव के लिहाज से नीचे दिखता है। एक आखिरी बात मैं और आपको बता देता हूं, यहां पे म्यूचुअल फंड्स की हिस्सेदारी है तेरह फीसदी, एफ की हिस्सेदारी है पंद्रह फीसदी, promoters, mutual funds, F I इन तीनों को अगर आप ऐड करते हैं, प्रमोटर इंस्टीट्यूशंस करीब अड़तीस फीसदी और प्रमोटर्स को ऐड कीजिए तो छियानवे फीसदी स्टॉक बहुत ही स्ट्रांग हैंड्स में है। इसलिए जो गिरावट आई है यह आपको तेजी के साथ और करीब करीब पूरी रिकवर होती हुई आगे आने वाले दिनों में दिखाई देगी। इसलिए यह स्टॉक मैंने चुना है फिलहाल।